बॉलीवुड की खूबसूरत अभिनेत्री ट्विंकल खन्ना ने भले ही बॉलीवुड में बहुत कम फ़िल्मों में काम किया हो, लेकिन इनकी फ़िल्मों में हद से ज़्यादा कॉमेडी और रोमांटिक सीन्स होने की वजह से ये आज तक लाइमलाइट का हिस्सा बनी रहती हैं। फ़िल्म मेला में ट्विंकल खन्ना ने काफ़ी इंटीमेट और बोल्ड सीन्स दिए थे, जिसकी वजह से इनकी ये फ़िल्म आज भी दर्शकों की पहली पसंद बनी हुई है। लेकिन बावजूद इसके ट्विंकल खन्ना के पति अक्षय कुमार को इनकी फ़िल्म मेला बिल्कुल भी पसंद नहीं है। जहाँ इस फ़िल्म के रिलीज़ होने के इतने सालों बाद भी अक्षय कुमार को अपनी बीवी की ये फ़िल्म देखना बिल्कुल रास नहीं आता। तो चलिए जानते हैं कि आखिर इसके पीछे की वजह क्या है और इसके अलावा और कौन सी फ़िल्में हैं जिन्हें अक्षय कुमार देखना पसंद नहीं करते। नंबर वन, जान। साल उन्नीस सौ छियानवे में आई फ़िल्म जान में ट्विंकल खन्ना के साथ बॉलीवुड के सिंघम यानी अजय देवगन भी नज़र आए थे और आज भी दर्शकों को इनकी ये फ़िल्म बहुत पसंद आती है। जहाँ इस फ़िल्म में ट्विंकल और अजय देवगन की लव केमिस्ट्री को दर्शकों ने खूब पसंद किया था और इसी के साथ ये फ़िल्म काफ़ी ज़्यादा सुपर डुपर हिट भी हो गई थी। लेकिन बावजूद इसके अक्षय को इनकी ये फ़िल्म बिल्कुल पसंद नहीं आई। इसका मेन रीज़न यही था कि अक्षय कुमार और अजय देवगन काफ़ी लंबे समय से एक दूसरे के राइवल बने हुए हैं। वो भी ऐसा इसलिए क्योंकि अक्षय का कहना है कि अजय देवगन ने इनके हाथों से कई सारी movies छीन ली थी, जिसके बदले में ये अजय देवगन की मूवी किसी भी हालत में नहीं देखना चाहते। नंबर टू, मेला। साल 2002 में रिलीज़ होने वाली ये फ़िल्म मेला ट्विंकल के एक्टिंग करियर की सबसे पॉपुलर मूवी थी, जिसे दर्शक आज भी देखना बहुत पसंद करते हैं। लेकिन इस फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर कुछ खास कमाई नहीं की थी। इसी के साथ इस फ़िल्म में आमिर खान के साथ ट्विंकल खन्ना के कई लव मेकिंग सीन्स भी फिल्माए गए थे, जिसे अक्षय कुमार बिल्कुल भी देखना नहीं चाहते। इनका ये मानना है कि वो अपनी बीवी को किसी भी पराए मर्द के साथ रोमांस करते हुए बिल्कुल नहीं देखना चाहते। नंबर थ्री, बरसात। फ़िल्म बरसात में ट्विंकल खन्ना और बॉबी देओल की ज़बरदस्त रोमांटिक जोड़ी हमें देखने को मिली थी, जिसमें दर्शकों ने इन दोनों की एक्टिंग को बहुत ही ज़्यादा सराहा था और ये फ़िल्म उस साल की सुपर डुपर हिट फ़िल्म साबित हुई थी। लेकिन बावजूद इसके अक्षय कुमार अपनी बीवी की ये सुपरहिट फ़िल्म बिल्कुल देखना नहीं पसंद करते। अक्षय कुमार काफ़ी समय से देओल खानदान को पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि फ़िल्म जिद्दी से ही इनके और सनी देओल के बीच में किसी बात को लेकर झड़प हो गई थी। नंबर फोर, बादशाह। साल 1999 में रिलीज़ हुई ये फ़िल्म बादशाह आज भी दर्शकों के द्वारा खूब पसंद की जाती है, लेकिन बावजूद इसके ये भी इन्हीं फ़िल्मों में से एक है जिसे अक्षय कुमार बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। वो भी ऐसा इसलिए क्योंकि ये वो दौर था जब अक्षय कुमार को ट्विंकल खन्ना से प्यार हो गया था और वो चाहते थे कि वो इस फ़िल्म में बतौर लीड एक्टर काम करें, लेकिन शाहरुख खान के बीच में आने की वजह से अक्षय कुमार के हाथों से ये मौका छिन चुका था, जिसकी वजह से अक्षय कुमार को शाहरुख खान के साथ इस फ़िल्म से भी नफरत हो गई थी। दोस्तों, क्या अक्षय कुमार का ऐसा एटीट्यूड सही है कि वो किसी भी हालत में अपनी बीवी की कोई भी मूवी नहीं देखना चाहते? आप अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही तमाम खबरों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।